डीडवाना शहर के pandit bachchharaj vyas आदर्श विद्या मंदिर में मातृ सम्मेलन आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम के मुख्य वक्ता राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ नागौर विभाग के शताब्दी विस्तारक रुद्र कुमार रहे। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता महात्मा गांधी राजकीय विद्यालय में कार्यरत अध्यापिका अनुराधा शर्मा रही एवं विशिष्ट अतिथि के रूप में अभिभावक एवं समाज सेविका संगीता कामदार उपस्थिति रही। इस कार्यक्रम की शुरुआत पधारे हुए मुख्य अतिथियों ने विद्यादायिनी मां शारदा के समक्ष दीप प्रज्वलित करके की। विद्यालय के आचार्य गोपाल शर्मा ने इस संपूर्ण कार्यक्रम का संचालन किया। कार्यक्रम के मुख्य वक्ता रुद्र कुमार ने बताया कि महिलाएं किस प्रकार समाज का एक अभिन्न अंग है एवं उसकी उन्नति में अपना योगदान देती है। साथ ही उन्होंने भारतवर्ष में मनाए जाने वाले पारंपरिक एवं सांस्कृतिक त्योहार एवं रीति रिवाज के बारे में बताया। विद्यालय के प्रधानाचार्य रमेश कुमार सारस्वत ने पधारी हुई मातृशक्ति को विद्यालय की वर्ष भर की गतिविधियों से अवगत करवाया। इस कार्यक्रम में प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता भी आयोजित हुई, जिसमें सभी मातृशक्ति ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम की अध्यक्ष अनुराधा शर्मा ने विद्यार्थियों के लिए लाभदायक एवं उनकी शिक्षा के लिए उत्तम अच्छी आदतों से सभी को अवगत करवाया। कार्यक्रम के अंत में विद्यालय समिति उपाध्यक्ष कमल मोट के द्वारा पधारे हुए सभी अतिथियों का धन्यवाद ज्ञापित किया गया। इस कार्यक्रम में विद्यालय समिति व्यवस्थापक डॉक्टर भावर कसाना, समिति सदस्य मदन चौहान व बनवारी मोट, विद्यालय प्रधानाचार्य रमेश कुमार सारस्वत एवं विद्यालय के सभी आचार्य दीदी उपस्थित रहे।